व्हाट्सअप गाइस, जब भी आप instagram पे अपना फ़ोटो अपलोड करते हैं, जो फ़ोटो क्वालिटी आपके मोबाइल में रहता है वही फ़ोटो क्वालिटी अपलोड करते वक्त या अपलोड होने के बाद आपको instagram पे नज़र नहीं आता, उससे लो क्वालिटी नज़र आता है। मतलब कि दोस्तों क्या होता है कि आपके पास बहुत ही बढ़िया फ़ोटो मोबाइल में आपने एडिट किया, बाद में अपलोड करते वक्त वो instagram आपकी फ़ोटो कंप्रेस कर देती है, मतलब कि उसका एमबी और जितना क्वालिटी है कम कर देता है और आपकी जो फ़ोटो क्वालिटी है बहुत ही कम कर देती है। इसलिए दोस्तों instagram पे आपको इतनी अच्छी फ़ोटो नज़र नहीं आती और आपके मोबाइल में अच्छी फ़ोटो नज़र आती है। तो क्या करें, कौन सी सेटिंग करें, कैसे अपलोड करें instagram में ताकि आपके जो क्वालिटी मोबाइल में नज़र आ रहा है वही क्वालिटी आपको instagram पे नज़र आए। ओके दोस्तों, इसका बहुत ही ज़बरदस्त सॉल्यूशन है। आप Lightroom से या स्नैपसीड से फ़ोटो को एडिट करते हैं, ज़्यादातर बंदे अपने Lightroom से ही एडिट करते हैं। तो यहाँ पर मैं Lightroom की एडिटिंग बताऊंगा, मतलब कि यहाँ पर सेटिंग बताऊंगा एक्सपोर्ट की। उसको अगर आप कर लिए तो आपकी फ़ोटो क्वालिटी कभी भी कम नहीं होगी जब भी आप instagram पे अपलोड करते हैं। सबसे पहले आप सिंपल Lightroom ओपन कर लीजिए और मैंने यहाँ पर एक फ़ोटो को चूज कर लिया है। परफेक्ट दोस्तों, अब दोस्तों एडिटिंग कंप्लीट हो गया है, सब एडिटिंग आपने कर लिया है। अब एक्सपोर्ट की बारी आती है, कैसे आपको एक्सपोर्ट में कौन सी सेटिंग करना है। तो यहाँ पर सिंपल मैं शेयर पे क्लिक कर देता हूँ। देख सकते हैं save to device, get to a link है और इनवाइट पीपल है। नीचे देख सकते हैं एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, एक्सपोर्ट एज का, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। उसके नीचे देख सकते हैं फाइल टाइप का ऑप्शन है, अभी सिलेक्ट है जेपीजी, इसको आपको सिलेक्ट रहने देना, ये डिफॉल्ट रहता है। इस पर ही आपको अपना एक्सपोर्ट करना है फोटो इसी फाइल टाइप में। और नीचे ऑप्शन देख सकते हैं डायमेंशन का है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, पहला ऑप्शन है लार्जेस्ट अवेलेबल डायमेंशन, तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहता है जब भी आप फोटो के एक्सपोर्ट करते हैं। और सेकंड है स्मॉल, और यहाँ पर देख सकते हैं कस्टम, आपको कस्टम पर सेलेक्ट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग साइड का ऑप्शन है, आपको यहाँ पर कितना पिक्सल सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि instagram ने अपने वेबसाइट पे साफ-साफ लिखा है कि अगर आपका पिक्सल इससे ज़्यादा हो जाता है फ़ोटो का तो instagram ऑटोमेटिक आपके फ़ोटो को कंप्रेस कर देगा, छोटा कर देगा, पिक्सल को उसके बराबर ला देगा और फ़ोटो को सीधा अपलोड कर देगा। जितने भी कलर करेक्शन सैचुरेशन है वो सब कम कर देगा। तो आपको इसमें ध्यान से फिल करना पड़ेगा। तो कितना कर देना चाहिए, जितना instagram में अपने वेबसाइट पर लिखा है उतना ही करना चाहिए। मान लीजिए दोस्तों आप लैंडस्केप फ़ोटो ले रहे हैं, मतलब कि इस तरह फोटो ले रहे हैं किसी सीनरी का, तब आपको यहाँ पर 1080 करना होगा पिक्सल को। और दोस्तों अगर आप अपनी फ़ोटो सेल्फी ले रहे हैं या दोस्तों आप इस तरह पोर्ट्रेट फ़ोटो ले रहे हैं, तब आपको यहाँ पर 1350 करना होगा। अब हम आते हैं नीचे क्वालिटी का ऑप्शन है। बहुत लोग कहेंगे कि इसमें आप 70, 80 रख दीजिए, 90 रख दीजिए। मेरा मानना है कि अगर आप इसमें 100% करते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करके देगा। तो यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं है। नीचे देख सकते हैं मोर का ऑप्शन है और ये सारे ऑप्शन आपको सेम रहने देना। नीचे आपको एक ध्यान देना होगा कि कलर स्पेस का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको यस आर जी बी को सिलेक्ट कर देना होगा। बहुत सारे ऑप्शन है, इसको आपको टच नहीं करना है, यही जो सिलेक्ट है ऑलरेडी उसे ही रहने देना होगा। बस सिंपल आपको यहाँ पर टिक कर देना है। और अब जब भी आप इस सेटिंग पर अपने फ़ोटो को अपलोड करते हैं instagram पर, तो दोस्तों आपकी फ़ोटो क्वालिटी बिल्कुल भी कम नहीं होगी। जो क्वालिटी आपको मोबाइल में नज़र आ रही वही क्वालिटी आपको सीधा instagram प्रोफाइल में नज़र आएगा। तो बहुत ही सिंपल तरीका अपने फ़ोटो को और भी अच्छे क्वालिटी से अपलोड करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाता रहूँ, आपके लिए लाता रहूँ। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट video में।